हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ sajida। तो दोस्तों, आज मैं आपको चावल बनाना सिखाऊंगी जो कि बहुत ही अलग तरीके से बनेगा और कुकर में आपको एक भी सीटी लगाना नहीं पड़ेगा। इस तरीके से मैं आपको बताऊंगी जो कि एक एक दाना बहुत ही खिला खिला होगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। तो इस तरीके से मेरी मम्मी जी बनाती हैं चावल, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोग के साथ भी ये मेथड शेयर करूं। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, चावल को बहुत ही अच्छे से तीन से चार बार धो लेना है ताकि इसमें से जो भी गंदगी है चावल की वो सारी निकल जाए और हमारा चावल जो है पूरा क्लीन साफ़ हो जाए। तो इस तरह से मैं अपने हाथों की हेल्प से अच्छे से मसल के इसको धो दूंगी। अब मैं इसको तीन से चार बार धो लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने चावलों को बहुत ही अच्छे से धो लिया है, अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसके साइड में रखते हैं और चलते हैं हमारे चूल्हे की तरफ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने चूल्हे पे कुकर को चढ़ा दिया है। अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। जो हिसाब से आप चावल बना रहे हो वो हिसाब से पानी ऐड कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं दो गिलास के करीब पानी ऐड कर लूँगी और पानी को बहुत ही अच्छे से उबलने दूंगी। और दो चम्मच मैं शुद्ध देसी घी इस्तेमाल करूंगी, जिससे इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और खिला खिला बनेगा, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो मैं ऐड कर लेती हूँ घी। अगर आप नमक खाना पसंद करती हैं चावल में तो आप ऐड कर सकते हैं। हमारे यहाँ चावल में, आटे में, रोटी में सब जगह नमक होता है, मीडियम ही होता है, ज़्यादा नहीं खाते हैं हम नमक। तो मैं नमक भी ऐड कर लेती हूँ थोड़ा सी। तो यहाँ पे मैंने नमक को ऐड कर लिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। ये जैसे ही अच्छे से उबल जाए उसके बाद हम अपना जो चावल हमने वॉश करके रखा हुआ है उसको डाल देंगे। तो इसको मैं मिक्स कर लेती हूँ और इसको उबलने के लिए छोड़ दूँगी। आपको कुकर का जो ढक्कन है फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से बंद करना है कि जो भाप है वो निकल जाए आसानी से। ये देखिए, इस तरह से आपको बंद करना है। इससे क्या होगा, भाप जो निकल जाएगी। और आपको मीडियम फ्लेम पे अगर आप हाई करते हो तो बाद में आप मीडियम फ्लेम कर सकते हो। तो चलिए इसको उबलने देती हूँ अब मैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स, चावल का जो पानी है वो बहुत ही अच्छे से उबल चुका है, आप देख सकते हो। अब आपको क्या करना है, मीडियम कर लेना है गैस का फ्लेम, और फ्लेम कम करते ही हमें यहाँ पर चावल को ऐड करना है। तो मैं इसमें चावल ऐड कर लूँगी।
तो आराम से बहुत ही सावधानी के साथ आप ये प्रोसेस कर लीजिए। तो मैं सारा जो चावल है उसको ऐड कर लूँगी। इस ट्रिक के साथ अगर आप बनाएंगी फ्रेंड्स तो चावल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो मैं सारे चावलों को ऐड कर लिया है। अब बचा हुआ भी मैं इसमें ही डाल दूँगी और इसको अच्छे से चला दूँगी। और जैसे मैंने पहले आपको ढक्कन बंद करके बताया हुआ था, सेम प्रोसेस आपको करना है। पहले तो पाँच मिनट के लिए आपको चावल को पकने के लिए रखना है। उसके बाद एक बार चला के अच्छे से इसको पकाना है, जैसे आप नॉर्मली चावल बनाती हैं सेम वही। तो अब मैं इसको चला लेती हूँ और इसको पकने के लिए रखूँगी सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के लिए पहले। ये देखिए इस तरह से कर लीजिए। अब पाँच मिनट के लिए रख दूँगी। तो यहाँ पे पूरे पाँच मिनट हो गए हैं और मैं चेक कर लेती हूँ, ज़रा सी चला लेती हूँ। तो ये देखिए हमारा जो चावल है ये इतना हो गया है। अब इसको थोड़ा सी और पकाना है। ये आधा पक चुका है फ्रेंड्स, इसको थोड़ा सी और पकाना है। तो अब इसे फिर से उसी प्रोसेस से हमें ढकना है जैसे मैंने पहले बताया हुआ था, और इसको अच्छे से फिर पकने देंगे हम। तो फिर से मैं इसे ढक देती हूँ और इसको थोड़ा और पकने देती हूँ दस मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर दस मिनट हो गए हैं। अब मैं चला लेती हूँ चावल को। ये देखिए अभी भी इसमें थोड़ा सी पानी है, ये पानी को हमें निकालना है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ इसका पानी हमें किस तरह से निकालना है। तो यहाँ पे मैंने एक स्ट्रेनर लिया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। आपके पास जो भी स्ट्रेनर है आप उससे अच्छे से केयरफुली स्ट्रेन कर सकते हो। तो मैं बहुत ही सावधानी से ये प्रोसेस कर रही हूँ। अब इसको अच्छे से निकाल लेना है सारा चावल और इसका जो एक्सेस वाटर है वो भी निकल जाएगा। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए सारा पानी जो है निकल गया है। अब मैं क्या करूँगी, उसी कुकर में वापस से ये चावल को डाल दूँगी। बहुत ही आराम से ऐड करिए दोस्तों इसके अंदर, क्योंकि ये जो कुकर है अभी भी गर्म बहुत है, तो ध्यान से ये काम कीजिए आप। ये देखिए इतनी आराम से मैं चावल को इसमें वापस से डाल रही हूँ।
अब इसको ढक देना है आधे घंटे के लिए। अब कुकर का जो नॉर्मली ढक्कन बंद करते हैं वैसे ही बंद करिए और इसको रख दीजिए। इसको रेस्ट, रेस्ट के लिए रखना है। इसको मैं ढक देती हूँ। फिर उसके बाद मैं आपको सर्व करके दिखाऊंगी फ्रेंड्स, गर्मा गर्म। मैं इसको ढक के रख देती हूँ साइड में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आधा घंटा हो गया है और हमारा जो चावल है वो बहुत ही अच्छा रेस्ट हो गया है उसको। तो अब मैं आपको सर्व करके दिखा देती हूँ। आप देख सकते हो कितना खिला खिला अलग अलग चावल सब बनकर रेडी हुआ है। ये देखिए, बहुत ही मुलायम चावल बनकर तैयार हुआ है दोस्तों। आप इसे गर्मा गर्म कढ़ी या दाल के साथ इंजॉय कर सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगेगा। मैं आपको सर्व करके दिखा देती हूँ प्लेट में। इस तरह से अगर आप बनाएंगी तो बच्चे बहुत ही खुश हो जाएंगे। सॉफ्ट और नरम जो चावल होता है दोस्तों, वो खाने में बहुत अच्छा लगता है। किसी भी ग्रेवी हो या अंडा कड़ी हो, इसके साथ आप इंजॉय कर सकते हो आसानी से। तो इस तरह से आप ज़रूर बनाइए मेरे तरीके से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो लाती रहती हूँ अपने चैनल पे।